Hello and welcome to Simply Swadisht. और आज की हमारी रेसिपी है SHAHI TUKDA. और इसे बनाने के लिए मैंने लिया है आधा लीटर दूध, तीन bread slice, पाँच से छः बादाम, दो टेबलस्पून शक्कर, फ्राई के लिए घी, थोड़ा सा केसर और एक टीस्पून इलायची पाउडर। अब मैंने दूध गर्म करने के लिए रख दिया है, उसे अच्छे से उबाल आने दें और वो वन फोर्थ होने तक इसी तरह आप इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहें। वन फोर्थ होने के बाद उसमें ऐड किया करना है दो टेबलस्पून शक्कर, अच्छे से इसको मिक्स करना है। अब उसमें ऐड करना है केसर। केसर ऐड करने से उसमें अच्छा सा टेस्ट और कलर दोनों आएगा। Mix it well. अब ऐड करना है एक टीस्पून इलायची पाउडर, उसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए अब ऑलरेडी वो rabdi फॉर्म में आ गया है, अच्छा कलर भी है। अब उसे बोल में निकाल दीजिए आप और उसे ठंडा करने के लिए रख दें। अब मैंने bread लिया है जिसको ऑलरेडी मैंने ट्रायंगल शेप में काट दिया है। अब उसे हमें उसे फ्राई करना है घी में। उसको आप अच्छे से फ्राई करना है। अच्छे से golden brown colour आने के बाद वो अच्छा क्रिस्पी भी हो जाएगा। अब उसे आप एक plate में प्लेस कर दीजिए। अब उस पर डालिए ठंडी ठंडी rabdi, वन बाय वन हर एक bread पे आप वो rabdi डालिए और फिर उसे आप garnish कीजिए बादाम से, जिसे हम ऑलरेडी slice करके रख दिया था। और ये हो गया आपका सिंपली Swadisht SHAHI TUKDA रेडी। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.